तो कल हम लोग पढ़े थे amines के बारे में कुछ पढ़े थे, उसमें nomenclature तक हम लोग पढ़ लिए थे। आज हम लोग प्रिपरेशन पढ़ेंगे, प्रिपरेशन ऑफ amines. Amines का प्रिपरेशन बहुत आसान है, इसका मैकेनिज्म भी आसान है, इसलिए बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत आसान है। ठीक है, तो प्रिपरेशन जो सबसे पहला करते हैं amine का वो है reduction, reduction of nitro compound. ठीक है, रिडक्शन ऑफ Nitro कंपाउंड। तो रिडक्शन कराने के लिए हमको क्या चाहिए? यहाँ पर हमको चाहिए हाइड्रोजन, है ना, एक्टिव हाइड्रोजन चाहिए, मतलब फ्री रेडिकल चाहिए हाइड्रोजन का। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि हाइड्रोजिनेशन डायरेक्ट भी करा सकते हैं। हाइड्रोजन को अगर पैलेडियम, प्लेटिनम और भी दूसरे कैटलिस्ट के प्रेजेंस में जब हाइड्रोजन गैस पास कराते हैं तो क्या होता है, क्योंकि हाई टेम्परेचर पर ये रिएक्शन करवाते हैं, जनरली ये इथेनॉल के प्रेजेंस में होता है, तो ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होगा। तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन इस पर आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस पर आएगा, तो हमको जो है फ्री रेडिकल मिलेगा। <clears throat> दूसरा, अगर हम टीन और एच सी एल का रिएक्शन कराते हैं तो ये भी जो है, टीन जानते ही हो कि इसमें जो है नॉन डी ब्लॉक एलिमेंट है, है ना, टीन डी ब्लॉक एलिमेंट है, तो इसमें कोवलेंट कैरेक्टर भी होता है, इसलिए ये फ्री रेडिकल मैकेनिज्म देगा। तो ये जो है बनाएगा हमारा S N C L two बनाएगा और साथ में जो है दो फ्री रेडिकल दे देगा। ठीक है, उसी तरीके से अगर हम आयरन भी ले लेते हैं एच सी एल का प्रेजेंस में, ठीक है, तो हम जो है क्या करेंगे कि ये जो है बनाएगा F E C L two बनाएगा और दो फ्री रेडिकल एक्टिव हाइड्रोजन हमको मिलेगा। तो ये तीनों जो है ना, ये दोनों तरह का Nitro कंपाउंड में काम करेगा, है ना, मतलब एरोमेटिक Nitro कंपाउंड है उसमें भी काम करेगा, Nitro मतलब नाइट्रो एल्केन में भी काम करेगा और नाइट्रो बेंजीन में भी काम करेगा, दोनों में ये तीनों। लेकिन एक और है हमारे पास एजेंट लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ये भी हमको जो है हाइड्रोजन फ्री रेडिकल देता है, लेकिन ये लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्रोजन जो है ये जो है नाइट्रोबेंजीन को रिड्यूस नहीं कर पाता है, ये जो है है ना, ये लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो है सिर्फ और सिर्फ नाइट्रो एल्केन को रिड्यूस कर पाएगा, नाइट्रोबेंजीन को इफेक्टिवली वो रिड्यूस नहीं कर पाता है। तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड को कभी भी नाइट्रोबेंजीन को रिड्यूस करने के लिए यूज़ नहीं करते हैं, मतलब इस दोनों का दोस्ती नहीं है, ठीक है। लेकिन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो है नाइट्रो एल्केन को आसानी से रिड्यूस करता है, तो हम इसका यूज कर सकते हैं। अब इसमें से कोई भी एजेंट यूज करेंगे रिडक्शन तो होगा ही, क्योंकि सबके सब फ्री रेडिकल ही देगा। तो सबसे मेन टर्म है कि रिएक्शन को इनिशिएट करने के लिए हमको फ्री रेडिकल चाहिए हाइड्रोजन का, जो हमको इस तीनों में से किसी एक से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। और अब इसको हम लोग यूज करेंगे इसी फ्री रेडिकल को, ठीक है। तो हम लोग जैसे नाइट्रोबेंजीन लेते हैं, नाइट्रोबेंजीन ले लिए, ये नाइट Nitro ग्रुप है, ठीक है। अब इस पर जो है ये जो हाइड्रोजन फ्री रेडिकल बना ये अटैक करेगा, जितना चाहिए उतना लग जाएगा, ठीक है। तो कम से कम कितना चाहिए, एक ऑक्सीजन को इसको हटाने के लिए दो हाइड्रोजन चाहिए, इस ऑक्सीजन को हटाने के लिए दो हाइड्रोजन चाहिए, फिर इस नाइट्रोजन को दो हाइड्रोजन चाहिए, यानी सिक्स हाइड्रोजन फ्री रेडिकल की ज़रूरत है, है ना। तो होता क्या है कि एक एक करके ये सारा बॉन्ड टूटेगा, होमोलाइटिक फिशन होगा, ये एक इधर आएगा, इधर एक आएगा, ठीक है, और एक एच फ्री रेडिकल जुड़ जाएगा, एक एच फ्री रेडिकल यहाँ जुड़ जाएगा। तो हम लोग पहले यहाँ पर दो दे देते हैं। बेंजीन रिंग को कोई डिस्टर्बेंस नहीं करेगा, सिर्फ Nitro ग्रुप को डिस्टर्बेंस देगा। यहाँ एक हाइड्रोजन जुड़ गया और यहाँ भी एक हाइड्रोजन जुड़ गया, ये हो गया। फिर दो हाइड्रोजन हम लेंगे, फिर जो है जुड़ेगा, ठीक है, इसको तोड़ेगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर आएगा, दो, एक हाइड्रोजन यहाँ जुड़ जाएगा, एक हाइड्रोजन इधर जुड़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है ये जब आएगा तो यहाँ पर जो है एक और हाइड्रोजन आने आ जाएगा, तब यहाँ पर जुड़ेगा ये। तो अब यहाँ पर ये आ गया हमारा, यहाँ ये आ गया, इधर H जुड़ गया, इधर अभी ये ऑक्सीजन पड़ा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर वाटर निकल गया, क्योंकि इसके पास एक H है, एक और H आके इस पर जुड़ेगा, तो H और OH मिल करके वाटर बन के वो रिमूव हो गया, ठीक है। फिर आएगा यहाँ पर इस ऑक्सीजन को रिमूव करने के लिए दो H फ्री रेडिकल आएगा, ठीक है, तो ये जो है इसको रिमूव करेगा, ठीक है। ये जो है जानते ही हो कि ये कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड है, है ना। ये जो है कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड है, ये कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड है। नाइट्रोजन का पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो दिया गया है, है ना, वो है। तो ये वापस चला जाएगा इस पर लोन पेयर, तो इसको दो इलेक्ट्रॉन का डेफिशिएंसी हो जाएगा, ये इसके साथ जुड़ेगा, वाटर निकल जाएगा और इस पर जो है एक लोन पेयर जनरेट हो जाएगा। पर आ गया, तो बन गया हमारा, ये रिडक्शन हो गया, तो ये हमारा amine बन गया, अराइल amine बन गया, ठीक है कि नहीं। ये फिनाइल amine भी लिख सकते हैं, अराइल amine लिख सकते हैं, है ना। तो ये हमारा एक amines बन गया। कौन सा amine है, एक ही एच को रिप्लेस हुआ है ना, तो इसलिए ये primary amine है। तो एक amine बन गया primary amine. अगर इस एच को भी हम रिप्लेस किए हुए रहेंगे तो सेकेंडरी भी बनेगा। ये जो मेथड है प्रॉपर रिडक्शन ऑफ जो Nitro कंपाउंड कराएंगे, ये मेनली है primary amine को बनाने का बेस्ट मेथड है। इस मेथड से secondary amine नहीं बनेगा, tertiary amine नहीं बनेगा। इसमें ये मेथड जो है सूटेबल है सिर्फ और सिर्फ primary amine बनाने के लिए। तो जितना भी रिएजेंट बताए थे वो सारे रिएजेंट को हम लोग यूज करेंगे, वो सब जो है हाइड्रोजन फ्री रेडिकल देगा, फिर रिडक्शन होगा, तो ये primary amine को प्रोड्यूस करेगा। तो इस तरीके से हम लोग ये मेथड से हम लोग primary amine जो है बनाते हैं। अब इसमें से सबसे ज़्यादा कौन सा रिएजेंट यूज होता है, ये ध्यान देने वाली बात है। आयरन और एच सी एल ये यूज होता है, क्योंकि आयरन हम लोग सस्ता कैसे पड़ता है, क्योंकि ये स्क्रैप आयरन बहुत इंडस्ट्री में मिलता है, तो उसको हम यूज कर लेंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म बहुत सारा है जो आयरन के सरफेस पे रहता है, वो भी जो है एच सी एल प्रोड्यूस करता है। तो सबसे ज़्यादा अच्छा हम लोग क्या करते हैं कि स्क्रैप आयरन का यूज करते हैं, तो सस्ते में काम हो जाता है, है ना। केमिस्ट्री सिर्फ पढ़ने से नहीं होता है, केमिस्ट्री से फिर इकोनॉमी भी बनाना है, कमाई भी करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, पैसा का भी ध्यान देना पड़ेगा। इसीलिए आयरन और एच सी एल का यूज करते हैं इसमें सबसे ज़्यादा, ठीक है, ओके। अब दूसरा मेथड पढ़ेंगे हम लोग ammonolysis. दूसरा मेथड जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम लोग ammonolysis ऑफ alkyl हैलाइड, है ना। ammonolysis नाम ही है, यानी amine बार बार जो है ऐड होगा ब्रेक हो करके, इसलिए ammonolysis है लिखा गया है, है ना। हैवीली सब्सटीट्यूटेड होगा। अब इसमें क्या है, बहुत तरीके से रिएक्शन कराते हैं। जैसे कि मान लो कि अमोनिया है, अमोनिया है और इसका रिएक्शन किसी भी अल्काइल हैलाइड से, जैसे सपोज करते हैं कि हम लोग मिथाइल क्लोराइड से रिएक्शन करवाएंगे, अगर इसमें इसका कॉन्सेंट्रेशन हाई है अमोनिया का तो ये amine नहीं बनाएगा। अगर कॉन्सेंट्रेशन अमोनिया का हाई रहेगा तो ये amines नहीं बनाएगा, ये एक सॉल्ट बना देगा। क्या ये क्या बना देगा? एक सॉल्ट बनाएगा। तो कैसे बनेगा? होता क्या है कि ये जो है जब इस दोनों को आपस में हम रिएक्शन करवाते हैं हाई कॉन्सेंट्रेशन में, तो यहाँ पर हेटेरोलाइटिक स्प्लिटिंग होता है, इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। तो हेटेरोलाइटिक स्प्लिटिंग जब होता है तो ये सी एच थ्री क्या करता है, इससे जुड़ जाता है, ठीक है, है ना। बताते हैं मैकेनिज्म इसका कि ये कैसे कैसे होता है। जैसे मान लो कि C H three C L लिए, इसका होमोलाइटिक फिशन हुआ तो ये मिथाइल का कैटायन बना और क्लोराइड आयन बना। अब ये जो मिथाइल अमोनिया के ऊपर ये अटैक करेगा, है ना, जो मिथाइल कैटायन है ना, ये अटैक करेगा इसके ऊपर, तो ये अटैक करेगा तो इससे जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा एन एच थ्री और इससे जो है ये सी एच थ्री जुड़ा, और ये जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया। तो जब बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। जब इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया तो ये जो सी एल माइनस है वो आकर के इससे अटैच हो गया और हमारा जो फाइनल कंपाउंड बन गया C H three N H three C L, ये कंपाउंड बन गया। इसको बोलते हैं substituted ammonium salt. Substituted ammonium salt हो गया। और इसका ओरिजिनल नेम क्या होगा? मिथाइल अमोनियम क्लोराइड। इसको क्या बोलेंगे हम लोग? मिथाइल अमोनियम क्लोराइड। तो ये एक सॉल्ट बन गया, amine तो नहीं बना, ये एक सॉल्ट बन गया, है ना। कब होगा? जब इसका कॉन्सेंट्रेशन हाई होगा, अमोनिया का कॉन्सेंट्रेशन हाई होगा और मिथाइल क्लोराइड का नॉर्मल कॉन्सेंट्रेशन होगा और ये ज़्यादा रहेगा, तब ऐसा बनेगा। लेकिन जब हम उल्टा कर देंगे, अमोनिया के कॉन्सेंट्रेशन को कम कर देंगे और, और अल्काइल हैलाइड का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा देंगे, तब जो है ammonolysis होगा, ठीक है ना। बार बार amines ग्रुप का एडिशन होगा, ठीक है ना। इसको अल्काइलेशन भी दूसरे वर्ड में बोलते हैं, दूसरे वर्ड में, क्योंकि बार बार अल्काइल ग्रुप जो है हाइड्रोजन को रिप्लेस करेगा तो हम अल्काइलेशन भी बोलते हैं, alkylation of amine group, alkylation of ammonia भी बोलते हैं इसको।
तो अब जो है हम लोग जो है दूसरा चीज़ अब अब ammonolysis कराएँगे। अभी जो बताए वो ammonolysis नहीं था, क्योंकि वो भी रिएक्शन होता है और सब कहेंगे कि कैसे बन गया, तो वो तो जब बनेगा ही नॉर्मल कंडीशन में, जब हम अमोनिया का कॉन्सेंट्रेशन को हम हाई रखेंगे तब होगा। लेकिन अगर अमोनिया के कॉन्सेंट्रेशन को हम नॉर्मल रखते हैं और अल्काइल हैलाइड का कॉन्सेंट्रेशन हम हाई कर देंगे तब जो है ammonolysis होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, कार्बन हेलोजन बॉन्ड का स्प्लिटिंग होता है और अल्काइल ग्रुप जो है जुड़ते जाता है। और इस मेथड से हम प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी तीनों तरह का हम amines बना सकते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग ammonolysis देखते हैं कि कैसे होता है। ठीक है, तो अब जैसे कि ये है अमोनिया है, इसमें थ्री हाइड्रोजन है। अब इसका ये इसका कॉन्सेंट्रेशन जो है लो रखना है। ठीक है, लो रखो या नॉर्मल जो रखना है। और फिर हम अल्काइल हैलाइड में फिर से मिथाइल क्लोराइड का ही एग्जांपल ले लेते हैं। तो यहाँ पर टूटेगा, यहाँ ये बॉन्ड टूट जाएगा तो इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये सी एच थ्री क्या करेगा, इस पर अटैच हो जाएगा और सी एल माइनस रिलीज हो जाएगा। ठीक है, अब ये सी एच थ्री यहाँ अटैच होगा, यहाँ पर सी एच थ्री अटैच हो गया और इस पर एक पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए यहाँ से इस बॉन्ड को खींच लेगा, यहाँ से H plus निकला, ये सी एल माइनस यहाँ पर अटैक कर देगा, तो ये H plus और ये सी एल माइनस मिल करके एच सी एल जो है रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो इधर सी एच थ्री हो गया, इधर एच हो गया और यहाँ पर फिर से ये लोन पेयर जनरेट हो गया। तो ये हो गया हमारा primary amine, ये हो गया primary amine बन गया मिथाइल amine, जो कि एक ही हाइड्रोजन को रिप्लेस कर रहा है मिथाइल ग्रुप, इसीलिए primary amine हुआ। ठीक है, अब आगे भी अगर हम मिथाइल क्लोराइड का फिर से और आगे हम सप्लाई करेंगे तो ये रिएक्शन कंटिन्यू रहेगा, दूसरा हाइड्रोजन को रिप्लेस करेगा। ठीक है, फिर से आएगा C H three C L, तो अगली बार फिर से अटैक करेगा इसके ऊपर ये सी एच थ्री, यहाँ जुड़ जाएगा और फिर से इस पर पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। फिर इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए एक H प्लस को बाहर कर देगा, इस बॉन्ड को खींच लेगा, ठीक है। यहाँ सी एल माइनस निकल गया है, सी एच थ्री अटैच हो गया और अब ये सी एल माइनस यहाँ अटैक करेगा, ये H प्लस निकलेगा, इसके साथ कंबाइन करेगा, फिर से एच सी एल यहाँ रिलीज करेगा, यहाँ पर लोन पेयर जनरेट हो जाएगा। अब देखो कि दो दो हाइड्रोजन जो है रिप्लेस हो गया, ये हो गया secondary amine, ठीक है। उसके बाद जो है फिर से इसके ऊपर अटैक करेगा मिथाइल क्लोराइड। अब एक एच बचा है, अब इसको हटाना है, तो ये जो सी एच थ्री है वो इसके ऊपर अटैच करेगा, इधर भी सी एच थ्री हो गया और यहाँ पर जो है सी एच थ्री अटैच हो जाएगा, ये वाला सी एच थ्री आके यहाँ, और ये सी एल माइनस निकल जाएगा और ये सी एच थ्री अटैच हो जाएगा, तो इस पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि ये जो लोन पेयर है यूज हो गया बॉन्ड बनाने में। फिर इस, इसको हटाना है, ठीक है, प्राइमरी बन गया, सेकेंडरी बन गया, अब टर्शियरी बन जाएगा। अब ये क्या करेगा, फिर से ये जो सी एल माइनस यहाँ रिलीज हुआ था यहाँ अटैक करेगा, इसको इधर ट्रांसफ़र कर देगा और ये H प्लस निकलेगा, सी एल माइनस के साथ कंबाइन करेगा, एच सी एल बन जाएगा और फाइनली हमको tertiary amine मिल गया, ठीक है, tertiary amine. तो ये हो गया हमारा tertiary amine. तो इस तरीके से जो है tertiary amine हमको मिल गया। तो प्राइमरी भी मिला, यानी कुछ मॉलिक्यूल अमोनिया का प्राइमरी में कन्वर्ट हो जाएगा, कुछ मॉलिक्यूल अमोनिया का जो है secondary amine में कन्वर्ट हो जाएगा और कुछ मॉलिक्यूल अमोनिया का tertiary amine में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी तीनों का मिक्सचर हमको मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद भी अगर हम इसमें अल्काइल हैलाइड का सप्लीमेंट कंटिन्यू रखेंगे तो हमको जो है फाइनली क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो वो भी देखते हैं। तो फाइनली जो है क्या मिला था हमको, tertiary amine मिला था, ठीक है। अब इसके ऊपर और भी अगर हम मिथाइल क्लोराइड का सप्लाई कंटिन्यू रखेंगे तो ये फिर से इस पर अटैक करेगा, ठीक है, तो बन जाएगा C H three N C H three. अब देखो कितना हो गया, चार चार सी एच थ्री जुड़ गया, इस पर एक पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो गया, है ना। सेंट्रल एटम के ऊपर क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो गया। अब लेकिन इस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए कोई हाइड्रोजन तो है नहीं इसके पास, तो अब क्या करेगा, इसको न्यूट्रलाइज कैसे करेगा। ये जो सी एल माइनस, यहाँ पर जो ये सी एल माइनस है, यही सी एल माइनस इससे अटैच हो जाएगा और फिर ये सॉल्ट बन जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सॉल्ट, ये क्वाटरनरी सॉल्ट हो गया। इसको क्या बोलेंगे, अगर ओरिजिनल नाम लिखेंगे तो लिखेंगे टेट्रा मिथाइल अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, टेट्रा मिथाइल अमोनियम क्लोराइड इसका हम नाम लिखेंगे। ये हो गया सॉल्ट हो गया। तो ammonolysis को अगर हम नहीं रोकेंगे तो अल्टीमेटली हमको टेट्रा मिथाइल अमोनियम सॉल्ट भी दे देगा, या टेट्रा कुछ भी है, टेट्रा अल्काइल अमोनियम सॉल्ट हमको मिल जाएगा। तो इसीलिए इसमें हम लोगों को ध्यान रखना है कि हमको क्या बनाना है, प्राइमरी बनाना है, सेकेंडरी बनाना है, टर्शियरी बनाना है, तो उसके हिसाब से समय रहते हमको रिएक्शन को कंट्रोल करना पड़ेगा कि हमको क्या बनाना है। और अगर हर चीज़ चाहिए तो सब कुछ बना लेंगे और फिर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सबको हम अलग करेंगे। क्लियर? तो इस रिएक्शन का एडवांटेज भी है और डिसएडवांटेज भी है। एडवांटेज है कि हमको प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी एक साथ मिल गया, लेकिन डिसएडवांटेज ये है कि अब हमको प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी को सेपरेट करना पड़ेगा, ये अलग खर्च हो गया। क्योंकि हम अगर चाहेंगे कि सिर्फ प्राइमरी बने इसमें, ये संभव नहीं है। चाहेंगे सिर्फ सेकेंडरी बने, ये संभव नहीं है। हम चाहेंगे सिर्फ टर्शियरी बने, ये संभव नहीं है। ठीक है, कितना भी कंट्रोल करेंगे कुछ ना कुछ प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी बनेगा ही। ठीक है, ऐसा नहीं है कि प्राइमरी बना रहे हैं सेकेंडरी टर्शियरी नहीं बनेगा, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता है। तो और क्वाटरनरी सॉल्ट भी कुछ मिल जाएगा। तो इसलिए इसका ये डिसएडवांटेज है कि ये mixture of primary secondary and tertiary amines देता है और थोड़ा बहुत जो है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट भी बना देता है। तो इसीलिए ये जो है, अगर हमको हाई क्वांटिटी में प्रोडक्ट बनाना है, पर्टिकुलरली प्राइमरी सेकेंडरी या टर्शियरी, तो हमको ये प्रोसेस सूटेबल नहीं लगता है और इसीलिए इसको यूज़ नहीं किया जाता है। ठीक है, तो इसमें हमको अगर primary amine को ही अगर जा बनाना है तो हम लोग लार्ज एक्सेस में थोड़ा अमोनिया ले लेंगे तो प्राइमरी बन जाएगा ज़्यादा और टर्शियरी और सेकेंडरी कम बनेगा। तो वहाँ पर एक थोड़ा ये ऐसा कर सकते हैं, बाकी और कुछ भी इसमें ऑल्टरेशन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, और इसके अलावा अगर हम अब जो है वापस चाहिए तो प्राइम अगर ये जैसे अब ये रिएक्शन कराए तो हमारे पास क्वाटरनरी सॉल्ट बन गया, ठीक है। तो क्वाटरनरी सॉल्ट बन गया तो हम क्वाटरनरी सॉल्ट को क्या करेंगे? क्वाटरनरी सॉल्ट हमारे लिए यूजलेस होता है जनरली इस प्रोसेस में, तो क्वाटरनरी सॉल्ट को हम primary amine में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हम लोगों को जब हम ये प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी तीनों एक साथ बन जाएगा तो हम सबसे पहले उस मिक्सचर का रिएक्शन जो है स्ट्रॉन्ग एल्कली से कराएँगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड से या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से। तो क्या होगा, जो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट बना है वो primary amine में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो वो एक हमारे लिए एडवांटेज है, ठीक है। तो हम जो है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट को हम जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। सिंपल एग्जाम्पल है, जैसे कि मान लो कि और, और इसके पहले एक और एग्जाम्पल लिए थे हम लोग, अमोनियम सॉल्ट बनाए थे C H three N H three C L, ये सॉल्ट बनाए थे हम लोग अमोनियम सॉल्ट। तो कोई भी अमोनियम सॉल्ट हो हम उसको जो है रेस्पेक्टिव amines में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्वाटरनरी सॉल्ट को भी हम रेस्पेक्टिव कन्वर्ट कर सकते हैं, तो उसमें भी वो क्या हो जाएगा कि हमको सॉल्ट मिल जाएगा, टर्शियरी मिल जाएगा क्वाटरनरी को अगर कराएँगे तो। और अगर ये जो अमोनियम सॉल्ट है, सिंपल अमोनियम सॉल्ट जो बन जाता है जिसमें कि हम लोग अमोनिया का जो कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा रखते हैं, तो इसका जब रिएक्शन हम सोडियम हाइड्रोक्साइड से या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से करवाएँगे तब जो है क्या होगा कि ये जो सी एल माइनस यहाँ पर ये आयनाइजेशन होगा, तो यहाँ N A plus O H minus देगा, ठीक है। तो यहाँ से ये जो सी एल माइनस निकलेगा, यहाँ पर ये टूटेगा, ये सी एल माइनस बनेगा, तो इस पर एक पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो ये एक सी एल माइनस जो है और एन ए प्लस बना के एन ए सी एल बन के निकल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या आ गया, C H three N H three plus आ गया। अब इसके ऊपर ये जो ओ एच माइनस यहाँ निकल चुका है, एन ए सी एल बना, एन ए प्लस और सी एल बना, एन ए सी एल, और ये ओ एच माइनस रिलीज हुआ। ये ओ एच माइनस अब यहाँ पर अटैक करेगा, ठीक है, अब इसका जो H प्लस, ये जो है ना यहाँ इस एन एच थ्री, उससे एक जो है H प्लस निकलेगा और ओ एच माइनस से कंबाइन करके वाटर बना लेगा, तो हमारे पास मिल जाएगा C H three N H two. तो ये primary amine बन गया। तो एक एक्सक्लूसिव primary amine ही बनाना है तो हम प्रीफर करेंगे कि अमोनियम सॉल्ट को हम जो है अल्कली से रिएक्शन करवा देंगे। ठीक है, अगर primary amine बनाना है तो सब ये जो हमारा सब्सटीट्यूटेड अमोनियम सॉल्ट है, सब्सटीट्यूटेड अमोनियम सॉल्ट से हम primary amine एक्सक्लूसिवली बना, अगर हमको सिर्फ प्राइमरी ही बनाना है तो यही करेंगे, पहले हम लोग तैयार कर लेंगे सब्सटीट्यूटेड अमोनियम सॉल्ट, फिर उसको हम स्ट्रॉन्ग अल्कली से रिएक्शन कराएँगे, तब हमको primary amine मिलेगा। ठीक है, ये रिएक्शन हम क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट से भी करवा सकते हैं, तो उसमें हमको जो है tertiary amine मिल सकता है। ठीक है, तो जैसे रिएक्शन में है तो रिएक्शन जब हम करवाते हैं ammonolysis तो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट तो मिलना ही है, कम ही क्वांटिटी में मिले, मिलना ही है। अब क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट को कैसे हम सेपरेट करेंगे, तो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट क्या है, C H three, C H three जैसे हम अभी बनाए थे, एक एग्जाम्पल लिए थे। ठीक है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट यही है क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट। तो इसका भी रिएक्शन हम सोडियम हाइड्रोक्साइड से करवा सकते हैं। <clears throat> तो इसमें क्या करेगा, ये सी एल माइनस इसके साथ चला जाएगा तो एन ए सी एल निकल जाएगा, यहाँ पर ये टूट जाएगा, तो हमको और ये ओ एच माइनस जो है यहाँ रिलीज हो जाएगा। अब ये O H minus second step में अटैक करेगा, ठीक है। अब क्या करेगा यहाँ पर कि ये जो है ओ एच माइनस है ना, ये पॉजिटिव चार्ज है, इस बॉन्ड को ये ब्रेक करके सी एच थ्री को निकाल देगा, ठीक है। और इधर से ये ओ एच माइनस जो है इस पर अटैक करेगा, तो ये जो सी एच थ्री निकलेगा, C H three O H alcohol बन के निकल जाएगा। यहाँ से ये बॉन्ड को खींचेगा क्योंकि यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, इस बॉन्ड को ब्रेक करके ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को खींच लेगा अपने तरफ और ये सी एच थ्री प्लस निकल जाएगा। सी एच थ्री प्लस क्या करेगा, ओ एच माइनस से कंबाइन करेगा और एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस प्रकार से हमको जो है tertiary amine मिल जाएगा। तो इस तरह से tertiary amine मिल भी जाएगा और जो मिक्सचर है जिसमें कि प्राइमरी, सेकेंडरी और क्वाटरनरी तीनों मिला हुआ है, तो उसमें क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट को सेपरेट करने का ये एक तरीका भी है। तो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट जब निकल जाएगा तब जो बाकी बच गया प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी, उसको हम लोग फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से अलग कर देंगे, क्योंकि क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट तो सॉलिड है, इसको सेपरेट करना ज़रूरी है पहले फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कराने के लिए। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करने से पहले हमको क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट निकालने के लिए हम सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का यूज करेंगे और वो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट को tertiary amine में कन्वर्ट कर देगा। तो इस तरीके से tertiary amine हमारा मिल गया। अब प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी को हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट कर देंगे और इस प्रकार हम लोग जो है ammonolysis को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। ओके, ओके, गुड नाइट।